हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं आज आप सबको zerodol sp tablet के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि इस टेबलेट का यूज़ हमें कब करना चाहिए, इसका यूज़ करने का सही डोज क्या है, इसको कितने साल के कितने साल के बच्चों में दिया जा सकता है और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों, मैं आज आपको इस टेबलेट के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि इस टेबलेट को कौन से दर्द में यूज़ करना चाहिए, इसको कितने दिनों तक यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन भी ऑन कर लीजिए ताकि ऐसे वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, बिना देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले zerodol sp tablet के बारे में। दोस्तों, zerodol sp में तीन फार्मूले होते हैं। एसिक्लोफेनिक जो कि हंड्रेड एम जी में होता है, सेराशियोपेप्टिडेज जो कि पंद्रह एम जी होता है और पैरासीटामॉल तीन सौ पच्चीस एम जी होता है। दोस्तों, इसके कंपनी के बारे में बात करें जो कि लिम्का कंपनी की बहुत बड़ी कंपनी है। दोस्तों, ये इंडिया में फेमस और सबसे ज़्यादा बिकने वाली टेबलेट भी है zerodol sp, जो कि दर्द, बुखार या किसी भी दर्द में ये कार्य करता है। इसके प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों, इसकी एम आर पी एक सौ अट्ठारह रुपया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर यह आसानी से मिल जाएगी, जो कि zerodol sp हर मेडिकल पर उपलब्ध रहती है। दोस्तों, बात करते हैं zerodol sp tablet कौन कौन से चोट दर्द में कार्य करता है या इसे कौन कौन से दर्द में देना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपके शरीर में कहीं पर भी दर्द है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑपरेशन के बाद इसका इस्तेमाल दर्द को ख़त्म करने के लिए दिया जाता है। अगर आप चोट लगी है, कहीं दर्द हो रहा है, पैर दर्द है, सिर दर्द है, कमर में दर्द है, तो दोस्तों आप zerodol sp का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसके और सारी कैटेगरी भी आती हैं जो कि zerodol P, zerodol T H four, zerodol spas और zerodol M R के नाम से आती हैं। दोस्तों, zerodol sp tablet सूजन में भी बहुत अच्छा कार्य करता है, दर्द और सूजन को पूरी तरह से ख़त्म करता है। दोस्तों, ये टेबलेट दर्द बुखार को पूरी तरह से ख़त्म करती है और दर्द में बहुत जल्दी राहत देती है। आप इसका इस्तेमाल एक बार ज़रूर कीजिएगा। ये बहुत ही भरोसेमंद और सबसे ज़्यादा बिकने वाली टेबलेट भी है। अगर आपके कहीं पर भी दर्द है तो आप इसका इस्तेमाल एक बार ज़रूर कीजिएगा। ये बहुत ही अच्छी टेबलेट है। दोस्तों, बात करते हैं zerodol tablet के डोज के बारे में कि इसका डोज क्या है।
दोस्तों, अगर 10 साल के ऊपर कोई भी है, किसी को भी आप इसको एक टेबलेट सुबह और एक टेबलेट शाम को दे सकते हैं। अगर कोई भी 10 साल से नीचे है और 6 साल के बीच में, तो आप इसको आधी टेबलेट सुबह शाम दे सकते हैं, जो कि यही डोज डॉक्टर लोग भी सलाह देते हैं। इसको खाना खाने के बाद ही खाना चाहिए। आप इसको सुबह शाम खाना खाने के बाद यूज़ कर सकते हैं या अपने डॉक्टर के बताए गए नियमानुसार से यूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। दोस्तों, बात करते हैं zerodol sp को कितने दिनों तक यूज़ करना चाहिए या इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों, zerodol sp को लंबे समय तक यूज़ नहीं करना चाहिए। आप इसको 2 से 3 सप्ताह यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसका यूज़ ज़्यादा करते हैं तो यह आपके किडनी और लीवर पे भी असर कर सकता है। दोस्तों, इसको केवल 2 से 3 सप्ताह तक यूज़ करें, उसके बाद इसको बंद कर दें। दोस्तों, बात करते हैं इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों, कुछ लोगों में इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं कि अगर इन इसका इस्तेमाल करते हैं तो उनके जलन भी होने लगेगी, पेट में दर्द भी उठेगा और चेहरे में पीलापन भी देखने को मिलता है। अगर आपको ये लक्षण दिखते हैं तो आप इसको तुरंत ही बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन भी ऑन कर लीजिए ताकि ऐसे वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.